आज में आप लोग को दिखाऊंगी किस तरह से पेड़ों से रुद्राश को बाहर निकाला जाता है तो आप देख पा रहे हैं जैसे कि 18 मुखी रुद्राश को ये तोड़ा जा रहा है पेड़ों से इसको किस तरह से छिलके को रुद्राश से निकाला जाता है इसका क्या साइज है यह 35 mm का है इसका वेट 10 ग्राम इसका वेट है एंड इसको किस तरह से सफाई किया जाता है चलिए जानते हैं कि ठारमखी रुदराज को किस नाम से जाना जाता है मुझली अठारा मखी रुद्राश को मदर अर्थ के नाम से भी जाना जाता है जो लोग प्रोपर्टी से रिलेटेट, जमीन से रिलेटेट कारी करते हैं उन्हें अठारा मखी रुद्राश जरूर धारन करना चाहिए अठारा मखे रुद्राच ऐसी सभी मदर को जरूर पहना चाहिए जिनको बीवी प्रेगनेंट वोमेन जो होती है उन्हें अठारा मखे रुद्राच काफी ज़्यादा सहायक होता है जिनें कंसीव करने में या फिर डिलीवरी में कोई भी इशू है ऐसी महिलाएं अठारा मखे रुद्राच धारण कर सकती है अठारा मखे रुद्राच उन सारे बिल्डर्स या मैंस को जरूर धारण करना चाहिए जो लोग गेम्स में हैं बिल्डर्स में हैं आर्किटेक्चर में हैं प्रॉपरिटी डीलर का काम करते हैं या कॉंटेक्टर का क काम करते हैं या फार्मार है ऐसे सभी जात्कों को अठारा मुझे लिग्राइज धारन करना चाहिए राश आप करने के लिए काने अच्छी में संपर्ट कर सकते हैं